हाँ तो दोस्तों, आज मार्केट में इतना फ्री फॉल क्यों हो रहा है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि अब आपको एज अ ट्रेडर और इन्वेस्टर क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर हम ग्लोबली देखेंगे तो फ्राइडे को अगर हम नेटफ्लिक्स, टेस्ला और जितनी भी जो टेक कंपनीज हैं यूएसए में, तो वहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो काफ़ी हैवी करेक्शन हमें देखने को मिला था। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इंडिया में हमें सेलिंग देखने को मिल रही है, ये पूरी ग्लोबल सेलिंग हमें देखने को मिल रही है। और खास करके अगर हम देखेंगे जहाँ पे वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा थे, अगर हम देखेंगे यहाँ पे जोमेटो हो गया, नाइका, पॉलिसी बाजार, तो जितने भी नए स्टार्टअप्स हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा हैवी सेलिंग हमें देखने को मिली है। और अगर हम देखेंगे जो स्टॉक्स पिछले जब रैली हुआ था मार्केट, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा हमें रैली देखने को मिली थी, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा हमें अभी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। तो देखिए अभी इस हफ्ते फेड का मीट भी है, तो वहाँ पर उसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि जो इंटरेस्ट रेट है वो फेड जल्दी बढ़ा सकता है, क्योंकि जो इन्फ्लेशन है यूएसए में वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो इसीलिए अगर हम देखेंगे तो ये एक सबसे बड़ा रीज़न हमें नज़र आता है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो बॉन्ड यील्ड्स हैं वो भी लगभग 1.9% का उन्होंने अभी हाई बनाया था रिसेंटली। तो और उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो बजट है, अभी 1 फरवरी को हमारा बजट भी है, तो बजट से पहले हमने देखा है कि मार्केट में बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है और वही हमें यहाँ पे दिख रही है। लेकिन अगर आप एक पॉजिटिव वे में अगर आप फोकस करोगे तो यहाँ पर आप देखिए जो बैंक की अर्निंग्स आ रही है, जो रिलायंस के नंबर्स आए थे, तो अगर आप देखोगे किसी भी कंपनी के नंबर्स में कोई इश्यूज नहीं है। और अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है तो उसका मतलब ये है कि ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, क्योंकि अगर कोई ग्रोथ नहीं होगी तो इन्फ्लेशन नहीं होगा। इन्फ्लेशन का इंडिकेशन क्या है कि जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है और पूरी जो इकोनॉमी है वो अच्छे से ग्रो होने वाली है। लेकिन एक हद तक ये इन्फ्लेशन का नंबर होना चाहिए, क्योंकि अगर उससे ज़्यादा अगर इन्फ्लेशन का नंबर हो जाता है तो एक हाइपर इन्फ्लेशन का इश्यू इकोनॉमी में हो जाता है। और जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले पीपल है, जो रिच और पुअर का जो गैप होता है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें अगर देखा जाए तो इन सेंट्रल बैंक को करनी पड़ती है और ये इसी वे में मार्केट बिहेव करता है, क्योंकि अब इंटरेस्ट रेट थोड़े से हाई होंगे तो वहाँ पे अल्टरनेटिव डेवलप होगा इक्विटी के लिए, और यहाँ पे इक्विटी से थोड़ा पैसा निकलेगा और वो डेट सिक्योरिटीज में जाएगा। तो वही हमें यहाँ पे होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन देखिए यहाँ पर जो ग्रोथ स्टॉक्स हैं जिनमें अच्छा खासा करेक्शन हमें आज देखने को मिल रहा है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए प्रेजेंट है, क्योंकि इनके फंडामेंटल्स में कोई चेंज नहीं हुआ है। लेकिन ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा रैली हुए थे, वैल्यूएशन के इश्यूज वहाँ पे थोड़े से हो गए थे, तो इसीलिए हाई वैल्यूएशन वाले स्टॉक को यहाँ पे भी मार्केट में अच्छे से प्रॉफिट बुकिंग हमें वहाँ पे होती हुई नजर आ रही है।
तो इसीलिए अगर आप उन बिजनेसेस में बिलीव करते हैं तो मेरे ख्याल से ज़रूर आपने इन्वेस्ट करना चाहिए। और ये मत देखिए कि मार्केट को टाइम मत कीजिए कि 17,000 आएगा तो ही मैं पैसा डालूंगा, 16,500 आएगा, क्योंकि आपको पता नहीं है कि क्या लो होने वाला है और क्या हाई होने वाला है। तो इसीलिए मेरे ख्याल से इस अपॉर्चुनिटी को आपने ग्रैब करना चाहिए। अगर उसके बाद में और गिरता है तो अगर आपके पास पैसा है तो आप और उसको डिप में बाय कीजिए। अगर आपके पास उसके बाद में पैसा नहीं बचता है तो मेरे ख्याल से आप सिर्फ वॉच कीजिए, लेकिन आप एक long term point of view से इन्वेस्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि कल के कल स्टॉक वापस से 5% गिर रहा है तो आप उसको फिर से देख रहे हो, फिर से उसको 5% लॉस में सेल कर रहे हो। आपका लॉन्ग टर्म होराइजन क्या है उस स्टॉक के रिलेटेड, तो उससे रिलेटेड इन्वेस्ट कीजिए। अगर हम ट्रेडिंग point of view से अगर हम बात करेंगे तो ट्रेडर्स ने यहाँ पे टोटली अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि एक फ्री फॉल वाला सेलिंग हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर कोई एक तरीके से देखा जाए तो सस्टेनेबिलिटी हमें नजर नहीं आ रही है, तो इसीलिए ट्रेडर को थोड़े टाइम के लिए अवॉइड करना ही सही रहेगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि मार्केट क्यों गिर रहा है और ऐसे में आपने क्या करना है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.